ये जो प्रेस वारता है ये बड़े एहम बिंदू पे है एक ख़बर कई दिनों से चल रही है भ्रष्टाचार को लेकर और हमने देखा है कि कैसे जुड़ गई है सारी कड़िया पापी आपके नेताओं को लग गई है हतकड़िया और जिस मैतपून सवालों को जनता उठा रही है बहुत संग्षिप्त में पहले मैं जो भ्रष्टाचारी पापी आप है उनके नेताओं से कुछ सवाल पूछूँगा और उसके बाद जो भ्रष्टाचार के खिलाफ एक इमांदार प्रदानमंत्री शिरी नरेंदर मोदी जी ने एक लड़ाई छेड़ी है कि ये दो विचारधाराओं की लड़ाई है एक तरफ सारे कटर बैमान पापी भ्रष्टाचारी जिनको न्यालों से कोई राहत नहीं मिल रही वो खड़े हैं दूसरी तरफ एक इमांदार प्रदानमंत्री एक सो चालिस करोड जनता वो पाई पाई का हिसाब मांग रही है सबसे पहला सवाल जो अर्विंद केजरिवाल और जो भ्रष्टाचारी आपके नेता हैं उनसे पूछना चाहेंगे यह जो न्याले जाते हैं अर्विंद केजरिवाल और अब आप गिनिये क्या अर्विंद केजरिवाल जी सबसे पहले दिल्ली उच न्याले गए और उन्होंने कहा नौ समन्स एडी के आए हैं उस पे रोग लगाई जाए और मेरी गिरिफ्तारी ना हो पहली चोट दिल्ली उच न्याले ने कहा प्रतम द्रश्टया फाइलों का अवलोकन करने के बाद यह सपश्ट है कि शराब गोटाले का अगर आरोपी कोई है तो वो आप है और उनको राहत नहीं मिली उसके बाद इडी कोट गए उन्होंने कहा इडी को मेरी हिरासत ना दी जाए इडी कोट ने कहा नहीं इडी जाज करेगी आपको मुश्किल सवालों का जवाब देना पड़ेगा उसके बाद वो पुने दिल्ली उच नहले गए कि ये जो आदेश हुआ है इस पे रोग लगाई जाए दिल्ली उच नहले ने रोग नहीं लगाई फिर वो इडी कोट गए इडी कोट ने उनकी हिरासत को आगे बढ़ा दिया और हमने देखा कि पुना 15 एपरिल तक उनको जुडिशिल कस्टिडी में दे दिया गया ये हुई पांच चोटे इसके साथ मनीश से सोडिया मनीश से सोडिया 14 महीने से जेल में है इडी कोट ने बेल नहीं दी डेली हाई कोट ने बेल नहीं दी सुप्रीम कोट ने बेल नहीं दी रिव्यू पेटिशन फाइल किया बेल नहीं मिली चार और चोट लगी पाँच और चार नौ नौ बार न्याले से मूग की खानी पड़ी संजे सिंग इडी कोट कोई रहात नहीं उसके बाद दिल्ली उच न्याले कोई रहात नहीं ग्यारा तो क्या आज ये सवाल नहीं पूछे जाएंगे ये जो सारी बहस है ये प्रेस वारताओं में ही होती है लेकिन न्याले के अंदर जो आपकी दलीले हैं ये खोकली है और देश सम्विदान से चलता है लोक्तंत्र में मर्यादा होती है न्याले फैसला करता है कि किसको बेल मिलेगी किसको नहीं इस पे आपका कोई प्रवक्ता कोई जवाब नहीं देता है दूसरी बड़ी बात क्या ये सत्य नहीं है कि मनीश सोडिया की गिरिफतारी हुई आपने उनसे स्तीफा लिया आपने सतिंदर जैन से भाजपा नहीं दबाब बनाया जनता की आवाज बन गए आपने स्तीफा लिया आज ये दोरे मापदंड क्यों है अरविंद केजरिवाल जी आप स्वेम आज आरोपी है जेल की सलाकों के पीछे है तो आप स्तीफा नहीं देंगे लेकिन मनीश से सोडिया और सतिंदर जैन से आपने स्तीफा ले लिया और I must definitely say that the people of Delhi deserve a better CM they deserve a CM who can give them an honest government a transparent government not an accused of a serious corruption charge who wishes to augment his own income and run a government from behind bars दिल्ली की जंता कह रही है साड़ा हक एथे रक बहुत हो गया आपका प्रस्टाचार तीसरी जो बड़ी बात है जेल से सरकार चलेगी अर्विंद केजरिवाल जी आप जब भारतिये राजनिती में पहला कदम रख रहे थे तो आपने कहा था किसी पर आरोप लगे तो उसको स्तीफा दे देना चाहिए जब उसका नाम पाक साफ हो उस पे कोई आरोप न लगा हो उसके बाद वो पुन है राजनिती में आए और सारजनिक जीवन में आए आज उस उद्देश का क्या हुआ जनता थूथू कर रही है आपकी राजनिती पर मुझे कश्ट है कहते हुए एक व्यक्ति जो कहता था कि मैं भरष्टाचार को खतम कर दूँगा आज वो भरष्टाचार का परयाय बना हुआ है क्या हुआ तेरा वादा वो कसम वो इरादा अर्विंद केजरिवाल बच्चों की कसम खाता हूँ मैं राजनिती में नहीं आऊँगा राजनिती में आगए बीवी की कसम खाता हूँ कॉंग्रेस समर्थन नहीं लूँगा मैं बड़ा बंगला नहीं लूँगा भरष्टाचार करके शीश महल बना दिया मैं गागे नार में छोटी सी गाड़ी में बैठूंगा पूरा काफला चलने लगा मैं सुरक्षा नहीं लूँगा ये तो दिल्ली की जनता के लिए है जेल में भी सुरक्षा ली हुई है ऐसा कोई सगा नहीं जिसे अर्विंद केजरिवाल ने ठगा नहीं अन्ना हजारे जी का दुख कौन जानेगा जिसने अपने गुरू को नहीं बख्षा दिल्ली की जनता को नहीं बख्षा कीर्तिमान बना दिये हैं भरष्टचार में आज उनके प्रवक्ता आके कहते हैं हमें खबर मिली है कि हमारे घर भी रेड होगी हम भी गिरिफ्तार होंगे तो कार खोल के सुन लो पापी आपके जो भरष्टचारी नेता है भरष्टचार किया है तो जेल तो जाना पड़ेगा ये प्रतिबद्धता है आदर्णिये प्रदान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी की किसी भी भरष्टचारी को बक्षा नहीं जाएगा और ये सब जान गए हैं कि ये जितनी बार आके प्रेसवारता करके कहते हैं हमें डर नहीं लगता है जब अरविंद केजरिवाल थरथर काम गए जाड़े में पसीना आने लगा तो बाकियों की क्या हालत है ये जग जाहिर है एक सवाल और ये पूछना चाहता हूँ सतिंदर जैन मंत्री थे आम आद्बी पार्टी की सरकार में और उस वक्त अरविंद केजरिवाल कह रहे थे कटर इमानदार है वो स्वास्त मंत्री बने रहे और जेल से ही कारे कर रहे थे क्या कर रहे थे मालिश करवाते थे पॉक्सो एक्यूस्ट से मतलब ठेरिपिस्ट और दे रेपिस्ट अर्विंद केजडिवाल और सतेंदर जैन की नजरों में एकी थे आज the question that we wish to ask from this platform is of constitutional morality नेतिक्ता, सम्विधानिक नेतिक्ता की बात करने जा रहे हैं सबसे पहली जिम्मेदारी मुख्यमंत्री की जो डेड़ करोड दिल्ली वासी हैं उनके प्रती आपकी जिम्मेदारी है अब आप मुझे बताईए कोई निर्ने लेना हो, अतियावशक हो कोई संकट हो केंदर सरकार तो खड़ी ही रहेगी लेकिन सम्विधान में आपकी जो जिम्मेदारिया है आप निर्ने कैसे लेंगे आप तो कहते थे कि अगर किसी के नाम पे दाग लगे तो वो स्तीफा दे, आज आप एक नया कीर्तिमान बना रहे हैं कि एक सिटिंग मुख्यमंत्री, जेल की सलाकों के पीचे से सरकार चलाने जा रहा है और चिंता की बात ये है नेतिकता बची नहीं है जिस कुर्सी पर मुख्यमंत्री अर्विंद केजरिवाल बैठते थे उस कुर्सी पर बैठकर दोनों तरफ तिरंगा लगा है वही से परिवारवाद की बुआ रही है और संदेश मजबूत दिया है अर्विंद केजरिवाल पापी आपके कनवीनर ने आम आदमी पाटी में कोई ऐसा नेता नहीं है जो इस लायक हो कि दिल्ली वासियों की सेवा कर सकेगा या तो मैं हूँ या मेरा परिवार है तो अर्विंद केजरिवाल का दोगलापन इस से प्रतीत होता है उन्होंने कहा भ्रष्टाचार खतम कर दूँगा खुद भ्रष्टाचारी बन गए उन्होंने कहा परिवारवात के खिलाब मेरी लडाई है तमाम बयान है उनके और आज उन्हें अपनी पार्टी में कोई नहीं मिला केवल और केवल अपनी धर्म पतनी सुनिता केजरिवाल जी मिली और जब हम ये बात कर रहे हैं उस वक्त एक बड़ा सवाल मैं आपके समक्ष रखूँँगा आधर्णिय प्रदान मंत्री जी ने एक संकल्प लिया है एक बीड़ा उठाया है कि भरष्टाचार को खतम करना है ये लोग कहते हैं कि जाँच एजिंसियों का दुरुप्योग होता है और इस मंच से बड़ी जिम्मेदारी से हम लोग ये तथ्य आपके समख्ष रखते हैं जनता फैसला कर लेगी दूद का दूद और शराब की शराब हो जाने दीजे कॉंग्रिस पार्टी हमने देखा था कुछ दिन पहले कि सारे भरष्टाचारी सारे वंचवादी सारे सांपरदाई राज़िती करने वाले सब इखटे हुए थे तो आज भरष्टाचार के मुद्दे पे क्योंकि ये प्रेसवारता है और तत्थे रखना आवश्चक है मैं आपको ये तत्थे बदा रहा हूँ अगर एक तत्थे गलत हो तो आप कहिएगा भरष्टाचार की जननी भरष्टाचार जहां से शुरू होता है कॉंग्रिस पार्टी सोनिया गांधी राहूल गांधी दोनों के दोनों सरवोज न्याले तक गए इनको रहत नहीं मिली और इन्होंने कहा कि हमारा मुकदमा राजितिक ध्वेश से इसे खतम किया जाए तत्थे यह हैं सरवोज न्याले ने मना कर दिया धीरत साहू इनका सांसत 352 करोड रुपए नगत पकड़े जाते हैं न्यालने तो राहत नहीं देता है इसके बाद अर्विंद केजरिवाल तेरा दिन हो गए हैं जेल की सलाकों के पीछे हैं न्यालने से राहत नहीं मिली मनी से सोडिया 14 महीने से जेल में हैं राहत नहीं मिली मैंने बता दिया कितनी बार वो न्याले गए संजे सिंग आज 5 महीने से उपर हो गए हैं जेल में हैं राहत नहीं मिली सतिंदर जैन 22 महीने करीब करीब जेल में रहे हैं बीज में बेडिकल ग्राउंड पे बेल मिली थी सर्वोट जैले ने रिरस्ट कर दी हिमंत सुरेन जे एमेम दो महीने हो गए जेल की सलाखों में नैले से बेल नहीं मिली के कविता इनको बेल नहीं मिली इनके भी करीब 20 दिन हो गए इसके बाद टीमसी के अनुबराता मोंडल 19 महीने से जेल में हैं इनको बेल नहीं मिली लेकिन कोसेंगे किसको जाच एजेंसियों को लोगतंत्र खतम हो रहा है लोगतंत्र नहीं खतम हो रहा है भ्रष्टाचारी पार्टियां खतम हो रहे हैं पार्था चैडर जी गुलाबी गड़ियों में खेल रहे थे याद करिए वो द्रश है देज भूला नहीं है बीस महीने से जेल की सलाकों के पीछे है तमाम और ऐसे बैफेने नेता है। मैने यहूद्हारण क्यों दिए? यह सारे उधारण एक ही बात बया कर रहे हैं। यह भष्षथा चारी जब पकड़े जाते हैं तो यह लोग कहते हैं लोग तंत्र करका हो रा है, जबकि न्याले और जंता कहती है भष्षथा चारी करता है और ये कभी भी तत्यों पे बात नहीं करेंगे ये लोग इधर उदर की बात करके बेलाने का काम करते हैं इसी के साथ चुनाव का दौर है जमता अपना मन बना चुकी है एक तरफ बाजपा की चार सो पार होंगी एंडिये की दूसरी तरफ क्या ओची घटिया गंदी राजदिती इंडिये लाइन्स वाले कर रहे हैं इनकी जो रैली हुई वहाँ पे भरश्टाचार हर जगा दिखाई दे रहा था लेकिन दो बयानों पे सक्त टिपणी करना चाहेंगे जोकी चिंता जनक है और आपत्ती जनक है पहला राहुल गांदी का व्यक्तव्वे है अभी आदर्निय प्रदानमंत्री जी ने भी ये बात उठाई है अपनी जनसवा में उत्रकंड में राहुल गांदी का कहना है कि अगर बीजेपी चुनाव जीती अगर बीजेपी चुनाव जीती तो देश भर में आग लग जाएगी और आप याद करिए इसी तरह से एक विक्तव पे सोनिया गांदी ने दिया था C.A. पे जब आंदोलन चल रहा था कि यह आर पार की लड़ाई है और हम सब जानते हैं ताहिर हुसेन आपके पार्शत थे उनकी बेल अभी तक नहीं हुई आग लगाने का काम किस ने किया तब सोनिया गांदी ने किया अब राहुल गांदी कर रहा है मतलब सोनिया गांधी पेट्रोल है तो राहूल गांधी माचिस है दोनों मिलेंगे तो देश को जलाने का काम करेंगे आप विपक्ष में हैं मुद्दे उठाइए लेकिन इस तरह से माचिस लेके घूमोगए की आग लग जाएगी लोगतंत्र खतम कर देंगे ममता बैनर जी कहती है लागू की एस ये तो ग्रहयुद हो जाएगा ये किस तरह की नकरात्मक राज़िती है और ये क्या दर्शाता है ये दर्शाता है कि आज जो विपक्ष के ये इंडी ऐलाइंस के दल है ये दिशाविहीन है दे आलाइक अ रडिलिस शिप उनको ये नहीं पता कि उनको जाना कहा है वो टाइटानिक जहाज की तरह डूबने के लिए तैयार है और जनता ये सुनिश्चत करेगी कि ये भरष्टाचारी, सामप्रदाइक और वजवादी जहाज डूबे जरूर इसी के साथ दूसरी बात जो बड़ी प्रमुक है वो ये है चुनाव का समय है एक तरफ एंडिये एलाइंस और भाजपा मजबूती से जनता के बीच में जाकर उनका अशिरवाद प्राप्त कर रही है जनता अशिरवाद दे रही है लेकिन इंडिये एलाइंस जान गया है कि इस बार वो एक नया कीरतीमान बनाएंगे कीरतीमान जमाना जब्त होने का और इसी लिए तिजस्वी यदव ने कहा कि EVM सेट है और अब राहूल गांदी ने जो कहा है उन्होंने कहा ये मैच फिक्सिंग का चुनाज जीतना चाहते है क्या ये अपमान नहीं है अधनागरिक का क्या ये अपमान नहीं है एलेक्शन कमिशनर अव इंडिया का क्या ये अपमान नहीं है हमारे चौटेस तब मीडिया का क्या भारत जैसे मजबूत लोक्तंतर में किसी की हम्मत है कि मैच फिक्सिंग हो जाए मैच फिक्सिंग की बाद वो ही करते हैं जिन्होंने सत्ता में रहकर एमर्जेंसी अपातकाल लगाया जो खुद मैच फिक्सिंग करते आये हैं और मैं इतना ही कहूँगा इस तरह के जब बयान आते है तो राहूल गांदी की विश्वस्तियता वैसे ही नहीं बची है लेकिन उस पर एक और धब्बा लग जाता है उनके बयान पिछले दो सब्ता के देखिए उत्तरप्रदेश के लड़के जो है नशेड़ी है मीडिया कौन सी जात की है किसी प्रतिष्टित अभिनेत्री के लिए कहना वो नाच रही थी जब आयोध्या में प्रांट प्रतिष्टा का समरो था और इसके बाद अब मैंने आपको बताया कि देश में आग लग जाएगी और मैच फिक्सिंग का चुनाव है ये मानसिक दिवालियापन दिखाता है पूरे इंडी एलाइंस का और ये एक बड़ा मुद्दा है हम बात कर रहे हैं रोजगार की हम बात कर रहा हैं कैसे देश आगे बड़ेगा हम बात कर रहा हैं कि सबसे तीसरी सबसे बड़ी अर्च विहस्ता भारत बनेगा हम कहरें 2047 तक हम एक डिवलब नेशन होंगे और ये मीडिया से जाद पूछते हैं अभिनेत्री का अपमान करते हैं आग लगाने की बात करते हैं क्या विपक्ष का ये एजेंडा है और इसी लिए कहना गरत नहीं होगा और मैं अंत करूँगा इस बात से बहुत ही निरनायक चुनाव है ये और इस निरनायक चुनाव में एंडिये को 400 पार सीटे मिलेंगी देश की जंता ऐसा करारा जवाब देगी ये जो इंडी एलाइंस है इनको अपनी राध्यतिक हैसियत और नकरात्मक राध्यति करने का जो परणाम होता है दोनों का जवाब मिलेगा देखिए मैंने बिल्कुल स्पष्टता से एक बात कही संविधानिक नैतिक्ता constitutional morality वो अर्विंद केजिरिवाल और आम आदमी पार्टी में बची नहीं है दूसरी जो बड़ी बात कही वो और महतपूर्ण है कि जनता का हित सर्वोपरी होता है किसी भी सरकार के लिए कोई मुख्यमंत्री जनता से उपर नहीं है और कानून से उपर नहीं है अगर जेल की सलाखों से अर्विंद केजिरिवाल सरकार चलाना चाहते हैं इसका मतलब उनको मुख्यमंत्री की कुर्सी से मोह है लेकिन जनता से कोई प्रेम उनके प्रती उनकी आस्था शुन्ने है नग्ने तीसरी बड़ी बात जो बात अर्विंद केजिरिवाल मैं एक उनका देखे ट्वीट लेके आया हूँ पुराना 2013 में कह रहे थे शुड पीपल जिस्ट रिजाइन फो करॉप्शन और शुड बी सेंट टू जेल फोर करॉप्शन क्या भरष्टाचारी व्यक्ति का सिर्व स्टीफा होना चाहिए या उनको जेल की सलाकों के पीछे डाना चाहिए आज वो व्यक्ति स्वयम प्रतब्रष्टिया जब न्याले कह रही है भरष्टाचारी है तो वो कुर्सी से चिपक के फिविकोल लगा कर बैठे हुए ये अपने आप में चिंता जनक है और जनता क्योंकि चुनाव का महापर्व है इसका करारा जवाब सभी इंडी एलाइंस के दलों को देगी कि देखिए एक तथ्य आपके समक्ष रख देता हूं जब अरविंद केजरिवाल को च्छे साथ महीने पहले ये आभास हुआ कि एडी का शिकंजा उन तक पहुँच रहा है तो हर दूसरे तीसरे दिन इसी तरह की एक प्रेसवारता करके कहते थे कि अरविंद केजरिवाल गिरिफ्तार होने वाले हैं और अब वही नाटक जो छोटे कलाकार है पापी आप में वो लोग कर रहे हैं जो मुद्दे की बात है समझने की बात है कानून अपना कारे करता है जहांच जिंसी अपना कारे करते हैं अगर आपने भरष्टाचार में कोई भूमिका निभाई है तो ये अति आवश्यक है कि ऐसा व्यक्ति जेल की सलाकों के पीछे जाए और जो जंता की गाड़ी कमाई है उसको वसूला जाए तो ये कुछ नहीं है ये ढोंग है नाटक है क्योंकि आम आदवी पार्टी में किंग पिन तो अर्विंद के जरिवाल हैं लेकिन जितने छोटे कलाकार हैं इन्होंने भी घोटाला करने में पूरी तरह से अपनी भूमिका निभाई है देखिए अर्विंद केजरिवाल वो वेक्ति हैं जो कभी कहते थे कि मुझे गिरिफ्तारी से डर नहीं लगता है और जब गिरिफ्तार होने की बात आई तो वो थर-थर कांपे उनका ही एक बयान उन्होंने का इस तीफे को तो मैं जूते की नोक पे रखता हूँ लेकिन जब देने की बारी आई नेतिक्ता के आदार पे तो उनके अपने हाथ कांपने लगे उन्हें कुर्सी का मोह दिखाई देने लगा इसी तरह से जो बात आप कह रहे हैं ये किसी भी पार्टी का अंद्रूनी मामला होता है लेकिन एक बड़ा संदेज जनता को ये गया है कि जनता की फिक्र आमाद्बी पार्टी को नहीं है पहला दूसरा अर्विंद केजरिवाल को अगर लगाव है तो वो कुर्सी से है जनता से नहीं है और तीसरा अर्विंद केजरिवाल की नजरों में उनके परिवार के सदस्य को छोड़ कर और कोई आम आद्वी पार्टी में इस लायक इस काबिल नहीं है कि वो दिल्ली की जनता की सेवा कर सके और जैसे अर्विंद केजरिवाल किंग पिन होने के नाते सुनिश्चित करते हैं कि उनके बाकी साथ ही जेल जाएं ऐसा प्रतीत होता है कि अब शडियंत रहे है कि जब आम आद्वी पार्टी में कोई नेता बचेगा ही नहीं तो जो अर्विंद केजरिवाल चाहते हैं वही होगा और उनकी धर्म पत्नी ही मुख्यमंत्री बढ़ जाएं इस नहीं ख्राटी जाएं नहीं तो प्रता चाहते हैं कि अश्ड़ में ख्राटी जडियं देनी आव श्रुच्चिजिए लाएं जाए टॉज़ आ ढाटी दियांस प्रता है as SDPI. Even in the Karnataka Assembly elections, there was an understanding between the Congress and the SDPI. And I must say that the band wing of the SDPI, PFI, is nothing but a reflection of the anti-mindset that parties like the Congress and the TMC have. Any other questions? I think that question I have already answered. I will give you a question. But I will say one thing. Is it the dream of Arvind Kejriwal that the whole cabinet will go from jail? And what I thought is that Jail No. 1 is Manish Usodia, Jail No. 2 is Arvind Kejriwal, Jail No. 5 is Sanjay Singh, Jail No. 6 is K. Kavita is K. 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 Fay निश्चे है और कोई पापी बचले नहीं पाएगा आप बहुत समझार है धन्यवाद समें को आप यहां आए बहुत बहुत धन्यवाद तैंक यह थैंक यह थैंक यू जाख एवरियों